Welcome direction study point. दोस्तों मैं हूं सौरभ शुक्ला और इस वीडियो में दोस्तों हम सामान्य विज्ञान के मोस्ट इंपॉर्टेंट जो है 25 प्रश्न देखने वाले हैं। दोस्तों यह वीडियो एक टेस्ट की तरह है, आप 25 में से दोस्तों आपको अधिक से अधिक प्रश्न सही करने हैं, क्योंकि देखिए सामान्य विज्ञान के काफ़ी प्रश्न आपकी परीक्षा में आने वाले हैं, इसलिए आपको 25 में से अधिकतम जो प्रश्न है वो सही करने हैं। तो दोस्तों सारे प्रश्न मोस्ट इंपॉर्टेंट है, सिलेक्टेड प्रश्न है, हमने चुनकर रखे हैं, तो वीडियो को ध्यान से देखिएगा। अगर आप चैनल में पहली बार आए हैं तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि नियमित रूप से जो है हमारे चैनल पर आपको वीडियो मिलती रहती है। तो दोस्तों आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। देखिए हमारा पहला प्रश्न क्या है, जीवाणुओं को नष्ट करने के लिए निम्नलिखित में से किस गैस का प्रयोग किया जाता है? तो देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ऐसे ही प्रश्न परीक्षा में पूछे जाते हैं, तो आप जवाब देंगे इस प्रश्न का। देखिए जीवाणु को नष्ट करने के लिए कौन से गैस का प्रयोग होता है? क्लोरीन, ऑक्सीजन, हाइड्रोजन या फिर नियॉन। दोस्तों आप अपना आंसर जरूर सोच लेंगे। देखिए इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए क्लोरीन। देखिए जो, जो जीवाणुओं को नष्ट करने के लिए क्लोरीन का प्रयोग किया जाता है और जल की शुद्धता यानी कि जल को शुद्ध करने के लिए भी क्लोरीन गैस का प्रयोग किया जाता है, क्योंकि क्लोरीन गैस से जो है, क्लोरीन से जो है कीटाणु मर जाते हैं। तो आपको याद रखना है जीवाणु को नष्ट करने के लिए क्लोरीन गैस का प्रयोग किया जाता है और जल के शुद्धिकरण के लिए भी क्लोरीन गैस, क्लोरीन का ही इस्तेमाल किया जाता है। तो पहला ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। दूसरा प्रश्न हमारा है, कहाँ काम करने वाले व्यक्तियों को ब्लैक रंग रोग हो जाता है? देखिए ब्लैक लंग रोग हो जाता है। देखिए बहुत इंपॉर्टेंट ये प्रश्न है, कहाँ पर काम करने वाले लोगों को ब्लैक लंग रोग जो है हो जाता है। दोस्तों इस वीडियो का पीडीएफ भी आपको मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन telegram link से, या फिर आप टेलीग्राम अपने मोबाइल में डाउनलोड कर लीजिए और direction study point सर्च करके जब जुड़ेंगे तो वहाँ से आपको जो रेगुलर पीडीएफ मिल जाएगी। तो कहाँ पर काम करने वाले व्यक्तियों को ब्लैक लंग रोग हो जाता है? विद्युत लेपन उद्योग में, कार्बनिक विलायक उद्योग में, पेंट विनिर्माण उद्योग में या फिर कोयले की खान में। तो देखिए जो ब्लैक लंग रोग है वह कोयले में खान करने वाले लोगों को होता है। जो व्यक्ति कोयले खान में काम करते हैं उन्हें ब्लैक लंग रोग जो है हो जाता है। ऑप्शन नंबर डी इस प्रश्न का करेक्ट आंसर हो जाएगा। तीसरा प्रश्न देखिए हमारा क्या है, निम्नलिखित में से ऑक्सीजन मिश्रित वह निष्क्रिय गैस कौन सी है जो अवरोधी अवरोधित श्वसन से पीड़ित रोगियों को दी जाती है? यानी कि श्वसन से अवरोधित जो पीड़ित पीड़ित होते हैं उनको कौन सी अक्रिय गैस दी जाती है? हीलियम, क्रिप्टॉन, रेडॉन या फिर आर्गन। तो देखिए इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हीलियम। जो अवरोधित श्वसन से पीड़ित रोगी होते हैं उन्हें हीलियम गैस प्रदान की जाती है। अब देखिए यहाँ पर बात आई थी निष्क्रिय गैस की, तो कई बार प्रश्न पूछे जाते हैं निष्क्रिय गैस के बारे में। तो देखिए निष्क्रिय गैस कौन कौन से होते हैं आप याद कर लीजिए, helium, neon, argon, krypton, xenon और रेडॉन।
देखिए ये छः जो हमारे हैं अक्रिय गैस हैं, helium, neon, argon, krypton, xenon, radon. तो इसका नाम याद रखना है। इसमें से जो हीलियम गैस है वह श्वसन से पीड़ित रोगियों को प्रदान किया जाता है। अगला प्रश्न देखते हैं, चौथा प्रश्न, अम्ल वर्षा वनस्पति को नष्ट कर देती है क्योंकि उसमें क्या होता है? देखिए जो अम्ल वर्षा होता है जिसे एसिड रेन भी कहते हैं, तो ये जो है वनस्पतियों को नष्ट कर देता है, क्यों? इसमें कौन सा तत्व पाया जाता है? तो देखिए इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? अम्ल वर्षा में जो होता है सल्फ्यूरिक अम्ल होता है। क्या होता है? सल्फ्यूरिक अम्ल H two S O four की मात्रा होती है। इस कारण जो हमारे वनस्पति होते हैं काफ़ी प्रभावित होते हैं अम्ल वर्षा से। सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी, सल्फ्यूरिक अम्ल के कारण। अगला प्रश्न है, एसेरॉल का उदाहरण है, यानी कि जो एसेरॉल का उदाहरण क्या है? दूध, नदी का जल, धुआं या फिर रुधिर। करेक्ट आंसर हो जाएगा एसेरॉल का उदाहरण है धुआं, धूम्र, यानी कि जो हमारा स्मोक होता है वह एसेरॉल का उदाहरण होता है। तो अगर आपने सी धुआं चुना है तो आपका जवाब बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए क्या है, धूम कुहरा मौजूद आंख में जलन पैदा करने वाला एक शक्तिशाली द्रव्य है। देखिए धूम कोहरा यानी कि मौजूद आंख में जलन पैदा करने वाला एक शक्तिशाली द्रव्य क्या है? सही आंसर हो जाएगा पेरोक्सी एसिटी एसिटिलीन नाइट्रेट। देखिए जो पेरॉक्सी एसिटिलीन नाइट्रेट है यह जो है आंख में जलन पैदा करने वाला एक शक्तिशाली द्रव्य है। सही आंसर क्या हो जाएगा? पेरोक्सी एसिटिली एसिटिली एसिटिल नाइट्रेट। अगर आपने सी चुना है तो आपका जवाब बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। दोस्तों वीडियो पसंद आएगा तो लाइक जरूर कर दीजिएगा। दोस्तों वीडियो को आप शेयर जरूर करें। दोस्तों कम से कम चार से पाँच व्यक्ति तक अगर आप वीडियो शेयर करते हैं तो देखिए अधिक से अधिक लोग जो है इसका लाभ उठा पाएंगे। दोस्तों आपको इतना काम ज़रूर करना है। सातवां प्रश्न है, वायुमंडल में कौन सी गैस पराबैंगनी किरणों का अवशोषण कर लेती है? तो देखिए आप सभी को पता है वायुमंडल में जो पराबैंगनी किरणों का अवशोषण है वह जो है ओजोन परत कर लेती है। ओजोन परत वायु पराबैंगनी किरणों को अवशोषित कर लेती है और पृथ्वी पर आने से रोकती है। और इन्हीं पराबैंगनी किरणों यानी कि अल्ट्रावायलेट रेज से कैंसर जैसे जो है खतरनाक बीमारियां होती हैं। तो यह ओजोन परत ही इसको रोकती है। ऑप्शन नंबर ए अगर आपने चुना है ओजोन तो आपका जवाब करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है आठवां प्रश्न, कृत्रिम वर्षा यानी कि जो आर्टिफिशियल रेन होता है, तो कृत्रिम वर्षा या मेघ बीजन के लिए प्रायः प्रयोग में किया जाने वाला रासायनिक द्रव्य क्या है? यानी कि कृत्रिम वर्षा के लिए किस रासायनिक द्रव्य का प्रयोग किया जाता है? सिल्वर आयोडाइड, सोडियम क्लोराइड, सूखी बर्फ या फिर सभी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी। देखिए जो हमारा कृत्रिम वर्षा है उसके लिए सिल्वर आयोडाइड, सोडियम क्लोराइड और सूखी बर्फ, इन तीनों का प्रयोग होता है। तो ऑप्शन नंबर डी इस प्रश्न का बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा।
अगला हमारा नौवां प्रश्न है, हरे फलों को कृत्रिम रूप से पकाने के लिए प्रयुक्त गैस कौन सी है? देखिए ये मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो हरे फलों को कृत्रिम रूप से पकाने के लिए कौन से गैस का प्रयोग होता है? एथिलीन, एसिटिलीन, एथेन या फिर मीथेन। तो इस प्रश्न का ऑप्शन नंबर अगर आपने ए चुना है एथिलीन, तो आपका जवाब सही हो जाएगा। जो एथिलीन गैस है इसका प्रयोग फलों को कृत्रिम यानी कि आर्टिफिशियली रूप से पकाने के लिए किया जाता है। किसका? एथिलीन करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए का। अगला प्रश्न है दसवां प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा पीड़ानाशी ओजोन का ह्रास करता है? यानी कि निम्नलिखित में से जो कौन सा ऐसा पीड़ानाशक है जो ओजोन का ह्रास करता है? दसवां प्रश्न हमारा है, करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? देखिए इसका सही आंसर हो जाएगा option number C methyl bromide. देखिए जो मेथिल ब्रोमाइड है यह ओजोन का ह्रास करता है। अगर आपने सी चुना है मेथिल ब्रोमाइड तो आपका जवाब करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए क्या है, एस्पिरिन साधारण नाम है। देखिए एस्पिरिन किसका साधारण नाम है आपको बताना। एस्पिरिन का नाम आपने जब सभी सुना होगा, तो एस्पिरिन का साधारण नाम क्या है? Salicylic acid, salicylate, methyl salicylate या फिर एसिटिल सैलिसिलेट एसिड। तो सही आंसर क्या हो जाएगा? देखिए जो एस, एस्पिरिन है, एस्पिरिन का जो साधा एस्पिरिन जो है नाम किसका है? एसिटिल सैलिसिलेट एसिड का साधारण नाम है एस्पिरिन। किसका? एसिटिल सैलिसिलेट एसिड का जो साधारण नाम है वो है एस्पिरिन। देखिए ये मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न में आएगा क्योंकि ये प्रश्न जो है एग्जाम में पूछा गया है, तो आपको याद रखना है। अगला प्रश्न है बारहवां प्रश्न, निम्नलिखित में से सेल, निम्नलिखित में से जैव सेल कौन सा है, यानी कि बायो सेल कौन सा है? देखिए आपको पहचाना कि इसमें से जैव सेल कौन सा है। सही आंसर क्या हो जाएगा? संगमरमर, कोयला, ग्रेनाइट या फिर स्लेट। देखिए इन चारों में से अगर हम जैव सेल की बात करें तो कोयला, जो कोयला है यह एक प्रकार का जैव सेल है। ऑप्शन नंबर बी अगर आपने चुना है तो आपका जवाब बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, गामा किरणों से क्या हो सकता है? देखिए जो हमारी गामा किरणें होती हैं इनसे क्या हो सकता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number A gene mutation, यानी कि जीन में परिवर्तन हो सकता है। क्या हो सकता है? जीन म्यूटेशन का मतलब जीन में परिवर्तन हो सकता है, किससे? गामा किरणों से। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, एस्पिरिन का रासायनिक नाम क्या है? देखिए एस्पिरिन बहुत ही प्रसिद्ध ये नाम है, इसका रासायनिक नाम क्या है? तो देखिए एस्पिरिन का रासायनिक नाम होता है एसिटिल सैलिसिलिक एसिड। क्या है? एस्पिरिन का रासायनिक नाम क्या है? Acetyl salicylic acid. तो अगर आपने ऑप्शन सी चुना है तो आपका जवाब करेक्ट हो जाएगा। पंद्रहवां प्रश्न है, देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट सभी प्रश्न है तो ध्यान से आपको देखना है और आंसर देते चलना है। पंद्रहवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से वह कौन सी गैस है जिसे एक्वा लंग्स में गोताखोरों द्वारा सांस लेने के लिए ऑक्सीजन में मिलाया जाता है? तो देखिए पहला ऑप्शन है मीथेन, नाइट्रोजन, हीलियम या फिर हाइड्रोजन।
तो वह कौन सी गैस जिसे एक्वा लंग्स में गोताखोरों द्वारा सांस लेने के लिए ऑक्सीजन में मिलाया जाता है? अगर आपने सी चुना है हीलियम, तो आपका जवाब करेक्ट हो जाएगा। देखिए जो हीलियम गैस है यह श्वसन से पीड़ित रोगियों के लिए भी आवश्यक होता है और गोताखोरों द्वारा जो है सांस लेने के लिए ऑक्सीजन में मिलाया जाता है क्या? Helium gas. Option number C इस प्रश्न का करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, भोपाल गैस त्रासदी किस गैस के कारण घटी थी? देखिए भोपाल गैस त्रासदी एक बहुत ही प्रसिद्ध घटना थी, इसमें हजारों लोगों की जान गई थी। तो इसमें कौन सी गैस के कारण जो है ये घटना घटी थी? देखिए यह प्रश्न कई बार एग्जाम में पूछा गया है। सही आंसर हो जाएगा मिथाइल आइसोसाइनेट। देखिए जो भोपाल में गैस त्रासदी हुई थी उसमें मेथिल आइसोसाइनेट जो गैस है इसका जो है ये फैल गया था पूरे क्षेत्र में और काफ़ी लोगों की मृत्यु हुई थी। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही हो जाएगा इस प्रश्न का। सत्रहवां प्रश्न हमारा है, बारूद का मिश्रण होता है, यानी कि जो बारूद है वो किसका मिश्रण होता है ये बताना है। बालू और टीएनटी का, टीएनटी और चारकोल का, नाइटर सल्फर और चारकोल का, या फिर सल्फर, सल्फर बालू और चारकोल का। तो देखिए सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, जो बारूद होता है वह नाइटर सल्फर और चारकोल का मिश्रण होता है। किसका? नाइटर सल्फर और चारकोल का। तो इसलिए अगर आपने सी चुना है तो आपका जवाब करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है अठारहवां प्रश्न, उपास्थि तथा हड्डियों के निर्माण और संपोषण में आवश्यक तत्व कौन सा होता है? तो हड्डियों के निर्माण और संपोषण में आवश्यक तत्व कौन सा है? मैग्नीशियम, कैल्शियम, जिंक, सिलिकॉन। देखिए जहां पर भी हड्डी की बात आती है तो हड्डी के निर्माण और संपोषण के लिए कैल्शियम की आवश्यकता होती है। तो हड्डी को आपको कैल्शियम से जोड़ना है और हमेशा याद रखना है जो कैल्शियम है ये हड्डी के लिए हमेशा लाभदायक होता है। तो हड्डियों के निर्माण और संपोषण के लिए कैल्शियम की आवश्यकता होती है। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, फ्रियॉन का प्रयोग निम्नलिखित में से किस रूप में किया जाता है? तो देखिए इसको याद कैसे रखना है आपको बहुत ही आसान है। देखिए फ्रियॉन आप एक बार नाम पढ़ें आपको आसानी से याद रहेगा, और फ्रियॉन को आप फ्रिज से जोड़ दें, फ्रियॉन को आपको फ्रिज से जोड़ देना है। तो फ्रिज हमारा जो होता है प्रशीतक, तो जो हम फ्रिज में प्रयोग करते हैं यानी कि जो हमारा रेफ्रिजरेटर होता है इसमें फ्रियान गैस का प्रयोग किया जाता है। किसका? फ्रियॉन गैस का। तो जो हमारा फ्रियॉन होता है यह एक प्रकार का प्रशीतक होता है। क्या होता है? फ्रियॉन प्रशीतक। तो फ्रियॉन को आप हमेशा फ्रिज से जोड़ें और फ्रिज को प्रशीतक कहते हैं, आपको याद रहेगा। फ्रियॉन का प्रयोग प्रशीतक के रूप में होता है। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है बीसवां प्रश्न, ओजोन जो होता है इसमें कौन सी गैस होती है? बीसवां प्रश्न हमारा है। तो जो ओजोन है इसमें केवल ऑक्सीजन गैस होती है, oxygen. Option number A correct हो जाएगा। अगला प्रश्न है, प्रशीतक फ्रियॉन क्या है? देखिए प्रशीतक फ्रियॉन क्या है या फिर इसका रासायनिक नाम क्या है? सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी डाइक्लोरोमेथेन। देखिए जो डाइक्लोरोमेथेन होता है इसे ही प्रशीतक फ्रियॉन कहते हैं। सही आंसर क्या हो जाएगा? 21 का बी करेक्ट हो जाएगा। अगर आपने बी चुना है तो आपका जवाब सही है। अगला प्रश्न है, वायुमंडल में ओजोन ह्रास का मुख्यतः ओजोन ह्रास मुख्यतः किया जाता है किसके द्वारा? यानी कि वायुमंडल में ओजोन ह्रास का, ओजोन क्षरण का मुख्यतः कारण क्या है?
सही आंसर क्या हो जाएगा? क्लोरोफ्लोरोकार्बन। देखिए जो क्लोरोफ्लोरोकार्बन है इस यह जो है ओजोन ह्रास का मुख्य कारण है। क्या है? क्लोरोफ्लोरोकार्बन। ऑप्शन नंबर डी इस प्रश्न का करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है तेईसवां प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सी गैस फलों को कृत्रिम रूप से पकाने में प्रयोग की जाती है? देखिए यह भी प्रश्न मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो कौन सी गैस फलों को कृत्रिम रूप से रूप से पकाने में प्रयोग की जाती है? करेक्ट आंसर हो जाएगा एथिलीन। देखिए जो एथिलीन गैस है यह फलों को कृत्रिम रूप से पकाने में प्रयोग की जाती है। चौबीसवां प्रश्न देखिए हमारा क्या है, शरीर की कैलोरी आवश्यकता गर्मी की अपेक्षा सर्दियों में बढ़ जाती है। यानी कि शरीर की जो कैलोरी आवश्यकता होती है वह गर्मियों की अपेक्षा सर्दियों में बढ़ जाती है, क्योंकि अधिक कैलोरी आवश्यक है किसके लिए? चौबीसवां प्रश्न हमारा है, शरीर में अधिक वसा बनाने के लिए, गिरते बालों की क्षतिपूर्ति के लिए, शरीर का ताप बढ़ाए रखने के लिए, बनाए रखने के लिए, या फिर अधिक प्रोटीन को भंग करने के लिए। तो इस प्रश्न का सही आंसर क्या हो जाएगा? देखिए शरीर को शरीर का ताप बनाए रखने के लिए जो है शरीर को अधिक कैलोरी की आवश्यकता होती है, इसलिए गर्मी की अपेक्षा सर्दियों में जो है कैलोरी की आवश्यकता बढ़ जाती है। किस लिए? शरीर का ताप बनाए रखने के लिए। ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न का करेक्ट आंसर हो जाएगा। और देखिए आज का हमारा अंतिम प्रश्न है पच्चीसवां प्रश्न, सिगरेट के धुएं का मुख्य प्रदूषक क्या है? जो सिगरेट का धुआं होता है उसका मुख्य प्रदूषक क्या है? कार्बन मोनोऑक्साइड और डाइऑक्सिन, कार्बन मोनोऑक्साइड और निकोटीन, कार्बन मोनोऑक्साइड और बेंजीन, या फिर डाइऑक्सिन और बेंजीन। सही आंसर क्या हो जाएगा? देखिए सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, जो सिगरेट का धुआं होता है उसमें कार्बन मोनोऑक्साइड और निकोटीन होती है। क्या? कार्बन मोनोऑक्साइड और निकोटीन। ऑप्शन नंबर बी अगर आपने चुना तो आपका जवाब करेक्ट हो जाएगा। तो देखिए इस वीडियो में हमने आपको 25 प्रश्न दिए जो आपके एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है सामान्य विज्ञान के लिए। देखिए ऐसे ही टेस्ट हम आपके लिए लाते रहेंगे, लेकिन आपको करना क्या है, आपको दोस्तों अपना जो मेहनत से जो है रेगुलर एक रूटीन बनाकर सामान्य विज्ञान के हर टॉपिक को, देखिए आपके पास जो भी बुक हो सामान्य विज्ञान के लिए, या तो आपके पास लूसेंट हो या फिर सामान्य विज्ञान कोई भी किताब हो, आप जहाँ से भी पढ़ सकें वहाँ से भी पढ़ें। दोस्तों आपको नियमित रूप से पढ़ना है और टेस्ट पेपर को सॉल्व करते रहना है। और देखिए एग्ज़ाम के लिए आपको तैयार रहना है, एग्ज़ाम ज़रूर होगा। और दोस्तों वीडियो आप ज़रूर शेयर करें, वीडियो कैसा लगा मैं ज़रूर बताइएगा। अगर आप लोगों में से जो पहली बार चैनल पर आए होंगे वो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि हमारे चैनल पर नियमित रूप से आपको वीडियो दी जाती है। तो दोस्तों वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।